गाना तो आपने सुना होगा, एमपी अजब है, सबसे गजब है। ये गाना madhyapradesh में चरितार्थ होते भी दिख रहा है। अजब इसलिए क्योंकि पूरे देश में सिर्फ madhyapradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan पूरे प्रदेश की महिलाओं के मामा और भैया हैं। अब एमपी गजब इसलिए क्योंकि मामा और भैया शिवराज के लगभग 19 साल के शासन काल में ना सड़क है ना पुल पुलिया है। मुख्यमंत्री की ग्रामीण लाडली बहना को सड़क पर ही बच्चे को जन्म देना पड़ रहा है। शिवराज जी, 31 जुलाई को आप इसी क्षेत्र में थे, आपने विकास के बहुत सारे बड़े दावे और वादे किए थे। शिवराज जी, आपकी बहनें अब आपके झांसे में नहीं आने वाली, सीधे ललकार रही हैं आपको। जरा सुनिए कि क्या कह रही हैं, इसके बाद हम आपको बताएंगे कि ये ऐसा क्यों कह रही हैं।
तो लेके इसलिए तो मैं वो नदी वाला वीडियो बना के लाई हूँ। हाँ, मैंने बनाया वो नदी वाला वीडियो क्योंकि गोदी में उठा के ला रहा था, वो भी बनाया और अभी भी बना रहे हैं मैं वीडियो। वो तो मैं मीडिया में दूंगी जाके और पेपर में भी छपाऊंगा और पब्लिक, पब्लिक ऐप पे भी सब दूर वायरल करेंगे वीडियो। अब हाँ, कितनी आफत पड़ रही है हमारे, कभी और ऐसे पानी में गोदी में उठा के लाता वहीं डिलीवरी हो जाती तो कहीं हो तो फिर। हाँ, व्यवस्था ही नहीं है हमारी। ये वोट लेने के लिए आगे पीछे दौड़े हमारे और अब हमारी सुविधा तो कोई देखे ही नहीं है। अब वोट लेने के लिए मामा वहाँ बुला रहा हमको।
तो मुख्यमंत्री जी, सुने आपने अपनी लाडली बहनों के सुर। आपकी लाडली बहना योजना हर जगह काम नहीं आती। आपकी बहनों को मूलभूत सुविधाओं की जरूरत है जो आपने अपनी चौथी पारी के शासनकाल तक नहीं दी है। अब आपकी बहनें योजनाओं के झांसे नहीं, जवाब चाहती हैं। जरा देखिए कि कैसे आपके प्रदेश की गर्भवती महिला जो प्रसव पीड़ा से तड़प रही है, उसे बहते पानी में जान जोखिम में डालकर उसके परिवार वाले गोद में उठाकर ले जाने को मजबूर हैं। आपको पता होगा कि कैसे नदी और नाले उफान पर आ जाते हैं और हादसे हो जाते हैं, लेकिन मजबूर परिवार क्या करता। बात गर्भवती महिला और उसके अजन्मे बच्चे को सकुशल पहुंचाने की थी, सो जान जोखिम में डाल। अब शिवराज जी, आप ही बताइए कि आप कौन सा विकास पर्व मना रहे हैं। आप स्मार्ट सिटी की बात करते हैं, लेकिन आपके लगभग 19 साल के शासन करने के बावजूद आजाद bharat के 76 वर्ष बीतने के बाद भी madhyapradesh की दो अलग-अलग जगह की बेहाल तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये दोनों तस्वीरें देवास जिले के खाते गांव विकास खंड के ग्रामीण अंचल के आदिवासी गांव से सामने आई हैं, जिन्हें देखकर थोड़ी तो आत्मगिलानी हो रही होगी। आपकी संवेदनशीलता पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाता, मगर ये तस्वीरें पूरी मानव जाति को शर्मसार कर रही हैं। ये पहली तस्वीर पटरानी ग्राम पंचायत के खिवनी खुर्द से सामने आई है, जहां ग्राम पंचायत मुख्यालय पटरानी तक पहुंचने के लिए कोई पक्का रास्ता नहीं है। कच्चे रास्ते से खेतों की पगडंडियों से होकर जामनेर नदी के तेज बहाव को पार करना पड़ता है। फिर गर्भवती महिला सुनीता बाई को उसके पति अमर सिंह ने अपने रिश्तेदार की मदद से गोद में उठाया और तेज बहाव से बह रही जामनेर नदी में उतरकर नदी पार की। नदी पार करके मंजिल तक पहुंचते कि रास्ते में गर्भवती महिला सुनीता बाई की हालत और बिगड़ने लगी। फिर क्या था, अस्पताल तक सुनीता को ले जाना असंभव हो गया और परिवार को सड़क पर ही तिरपाल बरसाती ढाक कर डिलीवरी कराने पर मजबूर होना पड़ा। इस वीडियो में जरा सुनिए कि आपकी लाडली बहनें कैसे आपका मजाक बना रही हैं, कह रही हैं अब इस बच्चे का नाम शिवराज रखेंगे।
छोरा का नाम shivraj singh chouhan। आज शिवराज सिंह भैया आ रहा नहीं तो हम shivraj singh chouhan रखेंगे इसका नाम। <laughs> हम भी रख देंगे shivraj singh chouhan।
अब बात दूसरी तस्वीर की है। ये खातेगांव जनपद पंचायत की ग्राम पंचायत पलासी के पाचापुर गांव से सामने आई है। यहां भी पंचायत मुख्यालय पलासी तक पहुंचने के लिए कोई पक्का रास्ता नहीं है। यहां भी आपकी लाडली बहना गर्भवती आशाबाई को उसका पति अर्जुन और ससुर सीताराम झोली में डालकर दलदल और कच्चे रास्ते से अस्पताल ले जाने को मजबूर है। साथ में दौड़ती हुई सास अपनी प्रसव पीड़ा से करहा रही बहू को कपड़े से हवा करके ढांढस बंधा रही है। महिला का सम्मान लाडली बहना को हजार रुपए देने से नहीं होगा। शिवराज जी, जरा समझिए कि महिलाओं को सुविधाएं देनी पड़ेंगी, महिलाओं का सम्मान तभी हो पाएगा। madhyapradesh अजब है और सबसे गजब है।
आप देख रहे हैं dakhalnews।